B A B S C B com part first के अंतर्गत सामान्य हिंदी के पाठ्यक्रम में पत्र प्रारूप से संबंधित व्याख्यान माला के आज दूसरे भाग में हम कार्यालय पत्र की अन्य विशेषताओं पर अध्ययन करेंगे। पहले भाग के अंतर्गत मैंने पत्र लेखन की आवश्यकता क्यों है, पत्र लेखन क्यों महत्वपूर्ण है मानव के लिए और पत्रों का वर्गीकरण तथा कार्यालय पत्र की कुछ विशेषताओं को इंगित किया था। आज कार्यालय पत्र की अन्य जो विशेषताएँ हैं उसको हम स्पष्ट करेंगे। पूर्व में मैंने आपको बताया था कि कार्यालय पत्रों की जो विषय वस्तु है वह सरकारी कामकाज के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होती है और सामान्य रूप से एक कार्यालय से दूसरे कार्यालय में जो पत्र लिखे जाते हैं वे कार्यालय पत्र होते हैं और उसकी एक पत्रावली जो होती है वह उस पर विशेष रूप से ध्यान दिया जाता है। आज हम उस पत्रावली पर ही आगे चर्चा शुरू करेंगे। जैसे मान लीजिए उदाहरण के रूप में हम देखें तो राजस्थान सरकार के जो सभी विभाग हैं वो कार्यालय पत्रों में क्रमांक जो निर्धारित करते हैं वे इस तरह से होते हैं। जैसे पत्रा, पत्रांक का जो उदाहरण होता है, एक प प का मतलब पत्रावली, कोई भी संख्या हम दे सकते हैं जैसे बीस, फिर कोष्टक में हम उस संख्या को देंगे जो पत्रावली की चल रही है। जैसे मान लीजिए उस पत्र संबंधित अड़तीस है तो हम अड़तीस कोष्टक में लिखेंगे और उसके बाद हम ऑब्लिक करेंगे। उसके पश्चात में जिस विभाग से संबंधित वह पत्र है वो उसका एक सांकेतिक वर्णन होगा। जैसे मान लीजिए जी सी अ, जी डॉट सी डॉट अ डॉट, यानी इसका तात्पर्य होगा जिला शिक्षा अधिकारी, और फिर ऑब्लिक, फिर नी अर्थात नियुक्ति, यह कब कब की है उसके वर्ष का उल्लेख होगा। जैसे मान लीजिए अट्ठारह की है तो अट्ठारह ऑब्लिक और उसके पश्चात एक सौ बाईस, वह पत्र क्रमांक क्या है वह एक सौ बाईस हो जाएगा। इसको मैं आपको एक पीडीएफ के रूप में आपको पूरा इसका एक वर्णन वर्णन आपको मैं भेजूंगा। यहाँ एक जो वर्णन मैंने किया है उसका संपूर्ण जो आपको तथ्यात्मक या जो उसका विशेषताएं हैं वह आपको एक पीडीएफ के रूप, फॉन्ट के रूप में मिल जाएगा। हम यहाँ पर केवल चर्चा इस तथ्य की विशेष रूप से कर रहे हैं कि जो प्रतिलिपि क्रमांक और पत्र क्रमांक में उल्लेखित संख्या होती है उसके क्रम में आगे की संख्या होती है हमेशा। कार्यालय पत्र एक निश्चित प्रारूप में होते हैं, इस बात को आप हमेशा हमें ध्यान रखना चाहिए। और पत्र की जो शुरुआत होती है मध्य से, वह कार्यालय प्रेषक अधिकारी के पदनाम और कार्यालय के नाम से होनी चाहिए। कार्यालय के नाम से नीचे बाईं ओर क्रमशः पत्र क्रमांक, विषय, संदर्भ, संबोधन होने चाहिए। पत्रांक के सामने दिनांक का उल्लेख किया जाना चाहिए और कार्यालय पत्र के मध्य में पत्र का परिचयात्मक विवरण, मुख्य विषय वस्तु एवं समापन होना चाहिए। बाईं ओर आभार सूचक शब्द एवं संलग्न का उल्लेख होना चाहिए और अंत में पत्र के दाईं ओर शिष्टाचार सूचक शब्द एवं हस्ताक्षर पदनाम अंकित किया जाना चाहिए। प्रतिलिपि का उल्लेख करने से पूर्व पत्र क्रमांक एवं दिनांक का उल्लेख पुनः किया जाता है। तत्पश्चात ही प्रतिलिपि सूचनार्थ एवं आवश्यक कार्यवाही हेतु भेजी जाती है। प्रतिलिपि भेजे जाने वाले व्यक्ति, अधिकारी अथवा कार्मिक के पदनाम वरिष्ठता के क्रम में हमेशा रखे जाने चाहिए। ये संपूर्ण जो विवरण है एक चार्ट के रूप में आपको जब पीडीएफ में दिया जाएगा तो उसको एक चार्ट बना करके आपको दे दिया जाएगा। इस बात को मैं एक संक्षेप में केवल यह कहना चाहता हूँ कि सबसे पहले आप कार्य जब पत्र लिखा जाता है सरकारी या कार्यालय पत्र, तो उसमें आप सबसे पहले प्रेषक अधिकारी के पदनाम और कार्यालय का नाम ऊपर ही ऊपर, उसके पश्चात बाईं ओर पत्र क्रमांक, प्रेषिती यानी पत्र पाने वाले अधिकारी के पद का नाम, कार्यालय को उसका नाम, पता, फिर विषय, संदर्भ, फिर संबोधन, ये सभी जो चीज़ें हैं ये कार्यालय पत्र में बाईं ओर लिखी जानी चाहिए। दाईं ओर केवल दिनांक का उल्लेख होता है और पत्र के मध्य भाग में जो पत्र का मुख्य विषय या मुद्दा होता है उसका परिचय होना चाहिए, उसके विषय वस्तु का, और मध्य में ही पत्र का समापन होना चाहिए। अंत में बाईं ओर आभार और धन्यवाद आदर सूचक शब्द होने चाहिए। और यदि कोई हम पत्र के साथ कोई संलग्न कर रहे हैं तो उस संलग्न का विवरण होना चाहिए और फिर उसके सामने दाईं ओर शिष्टता सूचक शब्द आदि होने, फिर फिर जो पत्र दिया जाता है जिसकी तरफ से उसके हस्ताक्षर होने चाहिए और दिनांक का उल्लेख होना चाहिए। अब इन सब तथ्यों को जब आ, आपको प्रस्तुत किया जाएगा तो उसमें आप विशेष रूप से इन सब तथ्यों को जो व्याख्यान के रूप में मेरे द्वारा दिया जा रहा है उसको आप पीडीएफ में मिलान करके अवश्य देख लेना। कार्यालय पत्र को लिखते समय बस जो जो चीज़ें महत्वपूर्ण हैं उस पर हमेशा ध्यान रखें कि यह पत्र पूरी तरीके से औपचारिक होता है और औपचारिक होने का मतलब यह है कि उसकी जो भाषा होती है वह सरल, स्पष्ट और संक्षिप्त होनी चाहिए। पत्र तथ्यात्मक होना चाहिए, यानी जिस कार्यालय के द्वारा जो पत्र जारी किया जाता है उसमें बात तर्कयुक्त होनी चाहिए और जिस संदर्भ का उल्लेख करें करना है उसके वह संदर्भ अवश्य होने चाहिए। पत्र के दिशा निर्देश प्रचलित प्रारूप में सटीक होने चाहिए और पत्र की जो भाषा होती है वह पूर्व मैंने स्पष्ट किया, सरल, स्पष्ट और संक्षिप्त होने के साथ साथ वह सारगर्भित और शिष्टाचार युक्त और प्रभाव उत्पन्न करने वाली होनी चाहिए। पत्र के अंत निश्चित स्थान पर हस्ताक्षर अवश्य होने चाहिए दाईं ओर। कार्यालय पत्र, जिसे हम सरकारी पत्र भी कहते हैं, इस पत्र को लिखते समय सामान्यतः कई चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है, जिसका उल्लेख मैंने किया। उसकी शुरुआत इस तरह से भी की जा सकती है, जैसे उपयुक्त विषय पर आपके दिनांक, जिस दिनांक का उल्लेख करके फिर पत्र, फिर मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है, ऐसी पंक्तियों से भी यह पत्र शुरू किया जा सकता है। अथवा मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि स्थापना नियमावली भाग एक में अभी तक कई संशोधन नहीं किया गया है, इस तरह का उल्लेख किया जा सकता है। फिर यदि कोई पत्र आया हुआ होता है तो उस पत्र का उदाहरण देते हुए देते हुए कहा जा सकता है कि या हमने पूर्व में कोई पत्र दिया हुआ है तो यदि तारीख तक कोई उत्तर न मिले तो समझा जाएगा कि मंत्रालय इस मामले पर सहमत है। इस तरह की भाषा का प्रयोग सरकारी या कार्यालय पत्र में किया जाता है। या जैसे भविष्य के भुगतान के संबंध में प्राप्त दावों में दावों को अंतिम रूप से निपटाया जा चुका है और शेष दावों को शीघ्र निपटाने के लिए क्षेत्रीय भविष्य निधि आयुक्त को आवश्यक निर्देश भेजे जा चुके हैं। या श्री उस संबंधित व्यक्ति का नाम को, उसके बाद उसके पद नियुक्ति के लिए अस्थायी आधार पर चुना गया, इस पद पर उसके स्थायीकरण के समय में यथा समय विचार कर लिया किया जाएगा। ये मैंने कुछ जो आपको प्रस्तुत किए हैं। यह जब हम किसी कार्यालय पत्र को जब हम पढ़ते हैं तब उसी से ये सारे तथ्य और ज़्यादा स्पष्ट होते हैं। उदाहरण के रूप में मैं एक तथ्य आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। जैसे मान लीजिए कि राजस्थान सरकार में एक कोई कार्यालय पत्र लिखा जाता है, एक राजस्थान राज्य विद्युत मंडल नोखा के जो अधिशासी अभियंता द्वारा एक पुलिस अधीक्षक बीकानेर को एक पत्र लिखा जा रहा है, जिसमें आरक्षण आंदोलन के दौरान विद्युत उपकरणों को सुरक्षित रखने का अनुरोध किया जाए। यानी मान लीजिए आपके परीक्षा में इस तरह का प्रश्न आता है कि राजस्थान राज्य विद्युत मंडल नोखा के अधिशासी अभियंता द्वारा पुलिस अधीक्षक बीकानेर को एक पत्र लिखना है, जिसमें आरक्षण आंदोलन के दौरान विद्युत जो उपकरण है उसको सुरक्षित करने का अनुरोध करना है। अब उसका कैसा लिखा जाएगा? सबसे पहले कार्यालय अधिशासी अभियंता आएगा ऊपर मध्य में, जहाँ से ये पत्र लिखा जा रहा है। फिर राजस्थान राज्य विद्युत निगम खंड, उसके बाद नोखा बीकानेर, फिर उसकी पत्रावली की संख्या, बाईं ओर प्रेषक जो अधिशासी अभियंता होगा, राजस्थान राज्य विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड खंड ग्यारह नोखा, दाईं ओर तारीख, जो जिस तारीख को आप पत्र लिखें वही तारीख आप उसमें दें।
फिर प्रेषिती जिसको प्रेषित किया जा रहा है, पुलिस अधीक्षक बीकानेर जिला। फिर मध्य में विषय कि इस तारीख को आयोजित आरक्षण रैली के दौरान आवश्यक सुरक्षा करने हेतु संदर्भ दिया जा सकता है। जिला कलेक्टर बीकानेर कार्यालय में जिस तारीख को बैठक हुई उसका उल्लेख करते हुए, फिर महोदय, फिर उसके पश्चात में इस तरह से इस पत्र को लिखा जा सकता है कि हम आपका ध्यान उक्त तारीख को जिला कलेक्टर बीकानेर में भी बैठक की ओर आकृष्ट करना चाहते हैं, जिसमें उक्त तारीख को आयोजित आरक्षण रैली से उत्पन्न संभावित विद्युत नुकसान खतरों अव्यवस्था पर आवश्यक चर्चा की गई। आरक्षण रैली के दौरान उक्त समाज के युवाओं के द्वारा गंभीर रोष प्रकट करने के दौरान विद्युत उपकरणों को जलाने अथवा नष्ट करने का प्रयास किया जा सकता है, जिससे तहसील की समूची विद्युत आपूर्ति ठप हो सकती है और विभाग को भारी नुकसान हो सकता है। इसी अपेक्षा के साथ कि सदैव की भांति पुलिस विभाग का सक्रिय सहयोग रहेगा, इस हेतु हमारी ओर से पुलिस विभाग के अधिकारियों और कर्मियों की तुरंत बैठक का आयोजन किया जाए, जिससे रैली से उत्पन्न अव्यवस्था के खतरों को रोका जा सके। आशा है कि आप नोखा तहसील के संबंधित थानों को सूचित कर शीघ्र आवश्यक बैठक करेंगे। सर धन्यवाद। फिर दाईं ओर हस्ताक्षर अधिशासी अभियंता, फिर बाईं ओर संलग्न आरक्षण समिति के सचिव के रैली के पत्र की छाया प्रति और उसके पत्र की क्रम संख्या, उसके पश्चात प्रतिलिपि, सूचना एक आवश्यक कार्रवाई, जिसमें जिला कलेक्टर जिला बीकानेर, अधीक्षण अभियंता राज्य विद्युत निगम जोधपुर, उप अधीक्षक पुलिस नोखा वृत्त नोखा, थाना अधिकारी पुलिस थाना नोखा और रक्षित पत्रावली, और फिर अंत में पुनः हस्ताक्षर अधिशासी अभियंता। इस तरह से यह पत्र ऐसे लिखा जाएगा परीक्षा में।